सूप्रपात तो कैसे हैं आप सब तो चलिए आज हम गड़त का बार्वा पार्ट पड़ते हैं जिसका विशे है लेना और देना किनारी बाजार में मोती बेचती है वे दस मोतियों से बनी एक माला बेचती है साथ ही खुले कुछ मोती भी बेचती है रजिया को बारा मोती चाहिए इसलिए किनारी ने उसे एक पूरी माला और दो मोती दिये अब पता करो की और बच्चों को कितनी माला और कितने मोती अलग से मिले तो आपको ये एक तालिका दिख रही है इस तालिका में बच्चों के नाम मोती दे रखे है आपको ये बताना है कि उन मोती में से कितनी मोतीों की माला बच्चे को मिलेगी और कितने खुले मोती बच्चों को मिलेंगे जैसे रजिया ने बारा मोती मांगे थे तो उसको एक पूरी माला मिली जिसमें दस मोतीया थे और दो मोती खुले से मिले इसे ही बताईए रीमा को कितनी दस मोतीयों की माला मिलेगी और कितने खुले मोती रीमा को एक मोतीयों की माला मिलेगी और साथ खुले मोती अब आरफ का बताईए उसको 24 मोती चाहिए उसको 2 मोतियों की माला चाहिए जिस हर एक मोती में 10 दस हो और 4 खुले मोती अब सोनों पर आईए उसको 35 मोती चाहिए तो बताईए कितनी 10 मोतियों की माला मिलेगी और कितने खुले मोती उसको 3-10 मोतियों की माला मिलेगी और 5 खुले मोती अब सिमर का बताईए उसको 31 मोती है सिमर को भी 3-10 मोतियों की माला मिलेगी और 1 खुले मोती अब इसमें एक बिल्ली बोल रही है कि रजिया और रीमा ने कुल मिलाकर कितने मोती लिये तो जोड़कर बताईए 12 और 17 को जोड़ेंगे तो कितना आएगा 29 आएगा अब आगे चलते हैं रजिया और सीमा एक बिल्ली बोल रही है रजिया के पास एक माला और दो मोती है रेमा के पास एक माला और साथ मोती है तो अब ये बिल्लिया हमें जोड़ना सिखा रही है देखिए कैसे जोड़ रही है फिर दूसरी बिल्ली बोलती है एक दम ठीक तुम उसे ऐसे भी लिख सकते हो 12 और साथ सबसे पहले हम खुले मोतियों को एक साथ लेकर उन्हें गिन लेते है तो खुले मोतियां ये जो गुलाबी वाले गेरों में है ये कितनी हुई? 9 तो यहाँ पर दूसरी बिल्ली क्या लिखती है? यहाँ 9 मोती है इसलिए मैं इसे खाने में 9 लिखती हूँ अब आगे बढ़िए चलो सबी मालाओं को इकटा करके एक साथ किंते हैं तो उसने मालाओं को इकटा करा अब कितनी मालाए आई? जो गुलाबी गेरे में आपको दिख रही है वे 2 आई तो तबी दूसरी बिल्ली बोलती है यहाँ 2 मालाए है इसलिए मैं इसे खाने में 2 लिख देती हूँ अब बिल्ली क्या बोलती है मैं समझ गई रजया और रिमा के पास कुल मिलाकर 2 मालाए और 9 मोती है यह सही है रजया और रिमा के पास कुल मिलाकर 29 मोती है हम अभ्यास का समय पता करने की कोशिश करो कि रज़या और सुनू ने कितने मूती लिये रज़या के पास कितने मूती है 12 और सुनू के पास कितने मूती है 35 तो पहले आप मिले वाले कॉलम को जूड़िए पांच और दो कितना हुआ साथ और तीन और एक कितना हुआ चार तो ये हुए कितने सैतालिस जिसका मतलब ये हुआ रजिया और सुनु ने सैतालिस मोती लिये जिसमें चार खुली चार मोती की माला है और साथ खुले हुए मोती अब आगे पढ़ते हैं एक माला और रीमा और आरिफ के मोती रीमा के पास कितने मोती है सत्रा और आरिफ के पास कितने मोती है चाबस तो अब इसमें बिल्ली क्या बूलते हैं सही अब इन्हें जोडो तो अब दूसरी बिल्ली बूलती है रीमा के पास सत्रा और आरिफ के पास चौले मूतियों को एक साथ किनना है अब वो खुले मूतियों को गिनती है साथ और चार को तो कितना आता है ग्यारा आ रहा है तभी वे बिल्ली बोलती है यहां ग्यारा खुले मोती है मैं इसे खाने में क्या लिखूँ तभी वे बड़ी बिल्ली बोलती है दस खुले मोतियों से एक माला बनती है तो यहां एक माला और जोड देंगे तब ही वे दूसरी बिल्ली का कहती है मैं छोटा एक यहां लिखूंगा ताकि मुझे एक और नई जोड़ी हुई माला याद रहे तो उसने एक छोटा उपर लिख दिया है एक के उपर पीले वाले कॉलम में तब ही बिल्ली बोलती है अच्छा अब बताओ कितने मुटी हुए तब ही वे दूसरी बिल्ली बोलती है मैंने मुटी के डिपे में एक लिख दिया है तब ही दूसरी बिल्ली बोलती है अच्छा है अब तुम सारी माला ये गिनो तब ही वे मैंने माला के खाने में चार लिख दिया है क्योंकि कुल मिलाकर कितनी मालाए आ रही है चार आ रही है तब ही वै बिल्ली बोलती है आ रीमा और आरिफ के पास कुल मिलाकर चार मालाए और एक मूती है तब ही वै पीली बिल्ली क्या बोल रही है एकदम ठीक कुल मिलाकर रीमा और आरिफ के पास 41 मोती है अब आगे बढ़ते हैं तभी हाँ चीटी बोलती है मैं दूसरे तरीके से इसे बहुत चल्दी कर सकती हूँ बहुत आसान है अगर आरिफ रीमा को 3 मोती देता है तो रीमा के पास 20 हो जाएंगे आरिफ के पास 21 रह जाएंगे और फिर 20 और 21 को जोड़ें तो कितना हो जाएगा 41 हुए क्या तुम इसे और किसी और तरीके से कर सकते हूँ आप ये सूचेगा और फिर हमें बताईएगा अब अब्यास कारे करते हैं लिखकर जोड़ो और बिना लिखे भी पता करो कुल मिलाकर यहां कितने मूती हैं तो आपको यहां पर जोड़ो और कटाफ करना है जैसे रीमा के पास 17 मूती हैं और सोनू के पास कितने 30 हैं तो यहां कुल मिलाकर कितने मूती हुए जोड़िये साथ और पांच को जोड़िये कितना आएगा साथ और बांच को जोड़के बारा आता है तो बारा की जो पहली संख्या है एक वे हम एक लिख देंगे पीले वाले बॉक्स में एक संख्या के उपर और दो लिख देंगे हम नेले वाले खाने में नीचे तब आप एक और एक और तीन को जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा पांच हो जाएगा तो कुल मिलाकरी कितने हुए बावन मोती हुए अब आगे देखिए आरफ के पास चौबिस मोती है वर रिजिया के पास बारा चार और दो को जोड़ेंगे तो कितना हुआ चै हुआ दो और एक को जोड़ेंगे तो कितना हुआ तीन हुआ तो ये कुल मिलाकर कितने मोती हुए चत्रस मोती है अब दूसर प्रशन देखिए कितने ज्यादा मोती है सूनू के पास पैथिस मोती है और आरिफ के पास चौबस तो प्रशन ये बनता है कि सूनू के पास आरिफ से कितने ज्यादा मोती हैं तो हम क्या करेंगे गटाफ करेंगे पाच में से चार गए कितना बचा एक बचा और तीन में से दो गए कितना बचा एक बचा तो कुल मिलाकर कितने हुए ग्यारा मोती ज्यादा है किस के पास सूनू के पास अब ऐसे ही दूसरा कीजिए आरिफ के पास 24 मोती है और रजिया के पास 12 तो आरिफ के पास रजिया से कितने ज्यादे मोती है चार में से दो गए कितना बचा दो और दो में से एक गया कितना बचा एक तो ये कुल में लाकर कितने हुए बारा मूती हुए अब आगे चलते हैं सिमर के पास रीमा से कितने मूती ज्यादा है सिमर के पास कितने मूती है एक तस और रीमा के पास कितने मूती है सत्रा अब तभी बिली बिली बोलती है पर हम एक मूती में से साथ मूती कैसे निकाल सकते है तभी वे नारंगी बिली बोलती है सिमर के पास 31 मूती है, रीमा के पास 17 मूती है तभी पेली बिली बोलती है, हम सिमर की एक माला खोल देते हैं दो नारंगी बिली बोलती है, अच्छा, तो अब सिमर के पास 2 माला एख और 11 मूती हो जाएंगे तब ही वे नारंगी विलली बोलते है याद रखने के लिए मैं तीन कार्ट दूंगी और मला वाले खाने में एक छोटा दो लिख दूंगी क्यूकि हमने वहाँ से एक संक्या ले ली है और मोती के खाने में से छोटा सा एक लिख दो ताकि याद रहे कि खुल 11 मूती है अब ये असान है तुम 11 मूतियों में से 7 मूती निकाल सकते हो तो 11 में से 7 किया कितना बचा? 4 बचा तभी वैं नारंगी बिल्ली क्या भोलती है? हाँ मैंने मूतियों के खाने में 4 लिख दिया है अरे ये तो बहुत चल्दी हो गया अब 2 माला में से 1 माला निकाल लो जिसका मतलब ये हुआ दो संक्या में से अगर आप 1 संक्या घटा देंगे तो कितना बचा? 1 बचा तभी नारंगी बिल्ली भोलती है मैंने माले वाले खाने में 1 लिख दिया है तभी बिल्ली बोलती है सिमर के पास रीमा से 1 माला और 4 मूती ज्यादा है तो चल्दे अब हम आगे पढ़ते है तनीशा के पास 17 पैंचल है सिया के पास 25 पैंचल है कुल मिलाकर कितनी पैंचले है तनीशा के पास 17 और सिया के पास 25 तो बताईए कुल मिलाकर कितनी पैंचल हुई साथ और पाँच को जोड़ेंगे तो क्या आएगा बारा आएगा तो दो हम नीचे लिख देंगे एक उधर कैरी हो जाएगा एक और एक और दो मिलाकर कितने हो जाएगे चार हो जाएगा तो ये कुल मिलाकर कितनी बैंचले हुई 42 पैंचले हुई अब अगला प्रेशन देखिए मुनीजा की कक्षा में अंग्रेजी कहानियों को 13 किताबे और हिंदी की 22 है खुल मिलाकर कितनी कहानी की किताबे है तो जल्दी से जोड़ दीजे 13 और 22 को 3 और 2 कितना होता है 5 होता है और 2 और 1 3 होता है तो ये कुल मिलाकर कितने होए 35 हुई अब अगला प्रशन देखते हैं साक्षी के पास 23 फल थे उसने 15 फल खा लिए उसके पास कितने फल बचे तो अब इसको घटाईएगा अब 3 में से 5 तो नहीं जा सकता तो हम 3 को 13 बना लेंगे और 2 में से एक नमबर ले लेंगे तो जब हम एक संख्या ले लेंगे तो 2 के पास कितनी बची एक ही बची तो 13 में से 5 गए आठ बचा और एक में से एक गया शून ने बचा तो कितने फल बचे आठ फल बचे अब आगे बढ़ते हैं दलजीत के पास 35 कंचे हैं अरवेंद के पास 25 कंचे हैं उनके पास कुल कितने कंचे हैं 35 और 25 को जोड़िये तो कितना होगा 5 और 5 को जोड़ देंगे तो हो जाएगा 10, 3 और 1 होता है 4 4 और 2 को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा 6 हो जाएगा तो कुल मुलाकर कितने होए कंचे 60 कंचे होए अब आगे पढ़ते हैं निशा के पास 32 चूड़िया है सुखी के पास 16 चूड़िया है निशा के पास सुखी से कितनी चूड़िया जाएगा 22 मेंसे 16 गटाई है कितना मचा 12 मेंसे 6 गए 6 बचा और 2 मेंसे 1 गया एक बचा तो कितने हुए जूड़िया सोला जूड़िया हुई अब अगले पन्ने पर देखते है वैंकटेश की कांटीन बिल बनाने में वैंकटेश की मदद करो तो आपको बिल बनाना है डोसा और उत्पम डोसा कितने रुपे का है? तेईस और उत्पम कितने रुपे का है? अठाइस तो अब जड़िया से जोड़ दीजे आठ और तीन कितना होता है? ग्यारा होता है तो एक उधर क्यारी हो जाएगा तो दो और एक होता है तीन तीन और दो कितना होता है? पाँच होता है तो कुल मिलाकर कितने हुए रुपे, 51 रुपे हुए अब अगला देखिए, इडली है 15 रुपे की और कॉफी है 8 रुपे की तो बताएए जोड़िये इसको कितना होगा, 8 और 5 तेरा हुआ, तो एक कैरी हो जाएगा, और एक और एक इतना हुआ दो हो जाएगा, तो कुल बिल कितना हुआ, तेईस हुआ अब अगला देखिए, दही वड़ा, 25 रुपे का, मिर्जी चावल, 18 रुपे का तो आप जल्दी से जोड़ दीजे, 8 और 5 को जोड़ेंगे तो कितना होगा 13 होगा, तो 3 हम नीचे लिख देंगे, 1 हम उपर लिख देंगे, तो 2 और 1 को जोड़ेंगे तो 3, 3 और 1 को जोड़ेंगे तो 4 तो ये कुल में लाकर कितने रुपे होए, 43 रुपे होए ऐसे ही अगला देखिए, सूप है 27 रुपे का और नूडल्स है 15 रुपे की अब अगले बनने पर देखिए, चलो, अब कुछ खरीदे तो वे दुकान वाला बोलता है, ओ, लगता है तुम्हें दुबारा ग्रे कारे मिला है तो लड़की क्या बोल रही है, नहीं, इस बार मुझे 8 पैंचले और 5 रवड खरीदनी है तो दुकान वाला क्या बोलता है, जरूर, पैंचले 16 रुपे की और अबर 15 रुपे की है तब ही लड़की बोलती है, ओ, 16 रुपे का मतलब 1 10 रुपे का नोट और 6 एक एक रुपे के सिक्के तब इसे मैं ऐसे लिख सकती हूँ, तो लड़की ने लिख लिया 16 और 15 अब वए लड़की क्या सोच रही है, कि मैं सबसे पहले सारे सिक्के एक साथ रख दीती हूँ, मेरे पास 11 सिक्के है, और इसका मतलब 10 का, एक नोट और एक सिक्का 11 सिक्का कैसे हुए उसके पास, क्योंकि 6 और 5 को हम जोड़ेंगे, तो क्या आएगा, 11 आएगा तबी, दुकान वाला क्या बोलता है, बहुत अच्छा, अब तुम देख सकती हो, कि हाँ कुल मिला कर 3 नोट है जब वो उपर एक क्यारी हो गया, तो एक और एक, और एक को जोड़ेंगे, तो क्या हो जाएगा तीन हो जाएगा तो लड़की को क्या कहती है, मुझे तुमें 31 रुपे देने है, लेकिन मेरे पास 40 रुपे है तो दुकान वाला क्या बोलता है, तो पता करो, तुमें कितने पैसे वापस मिलेंगे अब शूने में से एक तो नहीं जा सकता, तो शूने को हम दे देंगे, एक संक्या तो वे बन जाएगी 10 और चार में से अगर एक संक्या शूने को दे देंगे तो चार के पास कितना बचेगा? तीन बचेगा, तो दस में से एक गए कितने बचे? नौ बचे, तो मुझे नौ रुपे पापस मिलेंगे, जो लड़की बोलती है अब अब्यास कारे करते हैं, अब्यास का समय शेखर के पास 32 रुपे हैं, उसने 17 रुपो की केंद खरी दी उसके पास कितने रुपे बागी बचे हैं? तो 32 में से 17 खटाई है कितना होगा? 12 में से 7 कर पांच बते और 2 में से एक क्या? एक बचा तो 15 रुपे बचे जो भी चीटी बोलती है, मेरे पास एक आसान तरीका है अगर मैं 32 में से 2 सिक्टे और 17 में से 2 सिक्टे निकाल लू तो मेरे पास बचेंगे 30 में से 15 रुपे अब अगला फ्रेशन देखिए सूनी ने 24 रुपे के बिस्किट था 16 रुपे का चिप्स का पाकेट करीदा उसने कितने रुपे देने होंगे? आपको ये जोड़ना है 24 और 16 को जोड़िए इसे बिना लिखे करने की कोशिश करो जो की लड़की बोल रही है तो 6 और 4 हुए 10 हुए 2 और 1 और 1 कितने हुए फिर? 40 हुए बहुत बढ़ा है अब अगला देखिए फंटुश के पास 64 रुपे थे मेले में उसने 45 रुपे खर्च कर दिये उसके पास अब कितने रुपे बचे? 4 में से 9 तो हम नहीं खटा सकते तो हम एक संख्या 4 को दे देंगे तो हो जाएगी 14 तो 14 में से 9 हो गए कितने बचे? 5 बचे और 6 कि जब एक संख्या 4 को दे दी तो 6 के पास कितना बचा? 5 बचे 5 में से 3 गए 2 बचे तो कुल मिला कर कितने रुपे बचे? 25 आशा है कि अब आपको जोड़ और खटाव एक तम अच्छे से आ गया होगा धन्यवाद